हेलो, नमस्कार। कोविड-19 के इस मुश्किल घड़ी में बच्चों, हम सभी लोग अपने घरों में रहकर कार्य करने के लिए थोड़ा मजबूर हैं, लेकिन मुंबई महानगर पालिका ने आपको घर बैठे ही पढ़ाने या यूँ कहें अध्ययन करने का एक मौका दिया है, जो कि हमारे महानगर पालिका के चैनल द्वारा आपको वीडियो के रूप में लेसन प्रसारित किया जाएगा। और उस लेसन के जो विषय हैं वो आपके स्क्रीन पर दिखाई देंगे और उसके टॉपिक भी आपको स्क्रीन पर ही दिखाई देंगे। तो चलिए शुरू करेंगे हम आज का अपना लेसन।
आज की कक्षा दसवीं दसवीं कक्षा में हमारा आज का जो विषय है बच्चों, वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। गणित भाग दूसरा, ज्योमेट्री का हिस्सा यह होता है, रेखा गणित का यह हिस्सा होता है, जिसके अंतर्गत हमारा आज का जो पाठ है वह है आपके पाठ्य पुस्तक का lesson number six, trigonometry part three, अर्थात त्रिकोणमिति भाग तीसरा। और मैं हूँ आपका वर्चुअल मार्गदर्शक अजय कुमार मौर्य, M C G M virtual classroom DADAR से। तो हमने अपने इसके पहले के भाग में त्रिकोणमिति क्या है और त्रिकोणमिति प्रमुख अनुपात कौन से हैं इसके बारे में चर्चा की थी। उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं क्योंकि हमें आगे इसकी ज़रूरत हमेशा होती रहती है। तो त्रिकोणमिति अनुपात ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज कौन कौन से हैं? तो साइन, कॉस और टैन थीटा ये प्रमुख है, जिसका अनुपात में थीटा की सम्मुख भुजा बटे कर्ण होता है, कॉस थीटा के अनुपात में संलग्न भुजा बटे कर्ण होता है और टैन थीटा के अनुपात में थीटा की सम्मुख भुजा बटे थीटा की संलग्न भुजा होती है। तो ये प्रमुख तीन अनुपात हैं और इन्हीं तीन अनुपात द्वारा और मुख्य तीन अनुपात हमें मिलते हैं जिसका विलोम होता है, यानी साइन कॉस टैन का गुणात्मक प्रतिलोम से तीन अनुपात और बनते हैं, sine theta, cos theta, tan theta. Sine theta से थीटा की सम्मुख भुजा बटे कर्ण, ये प्रमुख अनुपात, कॉस से थीटा की संलग्न भुजा बटे कर्ण और टैन से सम्मुख भुजा बटे संलग्न भुजा।
इन अनुपातों को हम अगर प्रतिलोम करें, गुणात्मक प्रतिलोम करें, अर्थात अनुपात बदल जाए, अंश हर में, हर अंश में कर्ण ऊपर सम्मुख भुजा नीचे, अनुपात उल्टा हो गया तो साइन का प्रतिलोम हो जाएगा कोसा कॉसेक, कोसिकेंट। कोसेक, कोसिकेंट यह साइन का गुणात्मक प्रतिलोम है, उल्टा है। उसी प्रकार कॉस थीटा का अगर गुणा प्रतिलोम हो जाए, कर्ण ऊपर संलग्न भुजा नीचे, तो ये हो जाता है सीकेंट। सीकेंट या सेक थीटा, सेक शॉर्ट में कहते हैं, यह कॉस का गुणात्मक प्रतिलोम है, उल्टा है। और उसी प्रकार टेंजेंट का उल्टा गुणात्मक प्रतिलोम संलग्न भुजा बटे सम्मुख भुजा, यह हो जाएगा कोटेंजेंट, शॉर्ट में इसे कॉट कहा जाता है। तो ये छह अनुपात हमें मिले, तीन प्रमुख और तीन उससे डिराइव किए हुए। तो साइन का गुणात्मक प्रतिलोम कॉसेक है, इसलिए उनका गुणनफल एक आएगा। कॉस का गुणात्मक प्रतिलोम सेक है, इसलिए उनका गुणनफल एक आएगा। और टैन का गुणात्मक प्रतिलोम कॉट है, इसलिए टैन गुणे कॉट का गुणनफल मतलब एक आएगा। तो हम इसे आवश्यकता अनुसार जरूरत पड़ने पर साइन थीटा को एक बटे कॉसेक थीटा लिख सकते हैं, कॉस थीटा को एक बटे सेक थीटा लिख सकते हैं और टैन थीटा को एक बटे कॉट थीटा भी लिख सकते हैं। और उसके बाद हमने अभ्यास किया त्रिकोणमितीय विशेष कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात, जिसमें sine, cos, tan, cosec, secant, cot zero से लेकर तीस, पैंतालीस, साठ और नब्बे अंश तक के अनुपातों को हमने सारणी में लिखकर कैसे डिराइव करना है यह सीखा था। साइन का मान जो होगा कॉस का ठीक उसका क्रम बदल जाएगा तो कॉस हो जाता है, और साइन और कॉस के अनुपात को लेंगे तो टेन का अनुपात आएगा, साइन का प्रतिलोम कर देंगे तो कॉसेक का अनुपात आ जाएगा, और कॉस का प्रतिलोम करेंगे गुणात्मक तो सेक का अनुपात मिल जाएगा। उसी प्रकार टेन का प्रतिलोम करें तो कॉट का अनुपात मिल जाता है। ये हमने पिछले लेसन में जाना और समझा है।
उसके बाद त्रिकोणमिति सरल समीकाएँ, कुछ समीकरण कैसे बने वो हमने जाना था कि साइन का वर्ग थीटा धन कॉस का वर्ग थीटा यह मिलाकर एक होता है। तो sine square theta plus cos square theta equal to one. इनमें दोनों पक्षों में साइन स्क्वायर से भाग देने पर यह बन जाता है one plus cot square theta equal to cosec square theta. और उसी प्रकार अगर कॉस स्क्वायर थीटा से भाग देंगे मूल समीकरण में तो वो बन जाता है tan square theta plus one equal to sec square theta. तो ये तीन त्रिकोणमिति सरसमिकाएँ हमें प्राप्त हुई। इन्हीं पर आधारित प्रश्न संग्रह के प्रश्न है। प्रश्न संग्रह छः दशमलव एक, पेज वन थर्टी वन पर है। चौथा प्रश्न हम देखेंगे। उसके पहले के जो प्रश्न है हमने उदाहरण द्वारा ऐसे प्रश्न को हल भी किया है, इसलिए हम चौथा प्रश्न देखते हैं। यदि पाँच सेक थीटा ऋण बारह कॉसेक थीटा बराबर ज़ीरो हो तो sec theta, cos theta, sine theta का मान ज्ञात करना है। तो एक समीकरण दे दिया गया है, उसी से हल करके हमें सेक, कॉस और साइन थीटा का मान ज्ञात करना है। चलिए, तो जो दिया गया है उसी से शुरुआत करेंगे। तो दिया गया है पाँच sec theta minus twelve cosec theta बराबर ज़ीरो। पक्षांतर करेंगे तो हमें मिलता है पाँच सेक थीटा बराबर माइनस कॉसेक थीटा को राइट हैंड साइड ले जाएँगे, प्लस कॉसेक थीटा हो गया। अब इनका अनुपात किस तरह से करेंगे कि सेक एक तरफ कॉसेक को पक्षांतर करेंगे तो वह नीचे आ जाएगा और बारह वहाँ पर पहले से ही है और पाँच को पक्षांतर करेंगे तो वह भी बारह से नीचे आ जाएगा। तो हमें मिला सेक थीटा बटे कॉसेक थीटा बराबर बारह बटा पाँच। अब सेक थीटा क्या है? वो कॉस थीटा का गुणात्मक प्रतिलोम है या सेक का गुणात्मक प्रतिलोम कॉस, तो हमने सेक का प्रतिलोम कॉस इसलिए नीचे लिखा और कॉसेक का प्रतिलोम साइन तो वो ऊपर आ जाएगा, साइन थीटा बटे कॉस थीटा हो गया बराबर बारह बटे पाँच पहले से ही दिया है। अब साइन थीटा बटे कॉस थीटा क्या है? तो साइन थीटा बटे कॉस थीटा ये टेन थीटा होता है, हम जानते हैं, इसलिए टेन थीटा बराबर भी बारह बटे पाँच हुआ। तो एक जानकारी हमें मिली टेन थीटा बराबर बारह बटे पाँच।
अब त्रिकोणमितीय अनुपात से या सर्वसमिका से, अनुपात नहीं, सर्वसमिका से क्या मिलेगा? Tan square theta plus one equal to sec square theta. अब चूंकि टेन का मान बारह बटे पाँच है तो टेन स्क्वायर बारह बटे पाँच का स्क्वायर हो गया, धन एक बराबर सेक स्क्वायर थीटा। अब sec square theta equal to बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस बटे पच्चीस धन एक बराबर सेक स्क्वायर थीटा। अब हम इसको सरल करेंगे तो हमें मिलता है one forty four plus twenty five upon twenty five equal to sec square theta. हो गया one sixty nine upon twenty five equal to sec square theta. इस प्रकार सेक थीटा बराबर हुआ, दोनों तरफ वर्गमूल ले लेंगे तो सेक हो जाएगा sec theta, sec square theta का सेक थीटा आ जाएगा और one sixty nine upon twenty five का रूट हो जाएगा। तो कितना आएगा? सेक थीटा बराबर एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल थर्टीन तेरह, पच्चीस का वर्गमूल पाँच, थर्टीन अपॉन फाइव। तो ये हमें एक दूसरी जानकारी मिली, सेक थीटा बराबर थर्टीन अपॉन फाइव। दूसरा नंबर डाल दिया। पहला क्या था हमारा? टेन थीटा था, तो सेक का मान निकल गया। अब हम ये अच्छी तरह जानते हैं जो सेक होता है वो क्या है, वो कॉस का प्रतिलोम है। तो सेक बराबर एक बटे कॉस बराबर हो गया तेरह बटे पाँच, ऊपर कथन दो में लिखा ही गया है। तो कॉस थीटा क्या हो गया, उलट देंगे तो हो जाएगा पाँच बटे तेरह। एक बटे कॉस को हमने कॉस किया उल्टा तो तेरह बटे पाँच, पाँच बटे तेरह हो गया। इसलिए कॉस थीटा का मान पाँच बटा तेरह, यह भी मान हमें मिल गया। तब कॉस थीटा बराबर पाँच बटे तेरह और टेन थीटा हमें पता है बारह बटे पाँच, तो साइन थीटा बटे कॉस थीटा बराबर बारह बटे पाँच। अलग अलग तरीके से हम फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पर इसका और समीकरण तीन का उपयोग करते हुए साइन थीटा बटे कॉस थीटा के जगह पे पाँच बटे तेरह को लिखेंगे।
तो या तिरछा गुणा किया तो कॉस चले गया राइट हैंड साइड में, साइन थीटा बराबर बारह बटे पाँच गुणे कॉस थीटा, और कॉस थीटा समीकरण तीन में क्या है, पाँच बटा तेरह। सरल करेंगे, पाँच से पाँच कट जाएगा, साइन का मान आ गया साइन थीटा बराबर बारह बटे तेरह। तो इस प्रकार हमें सेक, कॉस और साइन के मान मिल जाते हैं। इसी प्रश्न संग्रह का पांचवा प्रश्न देखते हैं, पेज नंबर 131। यदि tan थीटा एक है तो साइन थीटा धन कॉस थीटा बटे सेक थीटा धन कॉसेक थीटा का मान ज्ञात कीजिए। चलिए, tan थीटा बराबर एक ये दिया गया है, परंतु tan 45 भी एक होता है। सारणी याद कीजिए, tan 45 मतलब साइन बटे कॉस, और साइन का मान एक बटे करनी दो, कॉस पैंतालीस का मान भी एक बटे करनी दो, कट के एक हो जाता है। तो tan 45 भी एक और tan थीटा भी एक, तो इसका मतलब थीटा क्या होगा, थीटा की जगह पे 45 होना चाहिए। तो tan थीटा tan 45 के बराबर हुआ, अर्थात थीटा है वो 45 अंश है। तो अब जिसका मान हमें ज्ञात करना है वहाँ पर हर थीटा के जगह पे हम 45 रखकर मान रखकर हम सीधे सीधे हल करेंगे। तो इसका मान ज्ञात करना है साइन थीटा धन कॉस थीटा बटे सेक थीटा धन कोसेक थीटा। तो ये हो गया साइन थीटा मतलब साइन 45 अंश धन कॉस थीटा अर्थात कॉस 45 अंश, सेक थीटा तो सेक 45 अंश, कॉसेक थीटा कॉसेक 45 अंश। वो डिग्री है, ध्यान दीजिएगा वहाँ पर, वो गलती से 450 दिखाई दे रहा है। कॉस साइन 45 का मान एक बटे करनी दो, कॉस 45 का मान वो भी एक बटे करनी दो, सेक 45 क्या होगा, वो हो गया कॉस का उल्टा, तो करनी दो बटे एक करनी दो, और कॉसेक जो है वो साइन का उल्टा, तो कॉसेक 45 करनी दो हुआ। इस तरह हमने मान रख दिए। अब मान रखने के बाद हम देखते हैं तो सरल करने पे हमें इस तरह से मिलता है।
दो बटा दो गुणे दो, अर्थात दो से दो कट गया, एक बटा दो आया। इसलिए साइन थीटा धन कॉस थीटा, सेक थीटा धन कॉसेक थीटा, यह बराबर हुआ एक बटा दो। छठा प्रश्न, सिद्ध कीजिए साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस थीटा धन कॉस थीटा बराबर सेक थीटा। चलिए अब हमें सिद्ध करना है तो उसमें दो पक्ष होंगे, एक लेफ्ट साइड एक राइट हैंड साइड। तो हम लेफ्ट हैंड साइड वाले को देखते हैं जो हमारे बाईं ओर है, तो साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस थीटा धन कॉस थीटा। सरल रूप देंगे, साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस से कॉस का गुणा हो गया, या कॉस थीटा बटे वन अपॉन वन। अब इसको सरल करेंगे तो साइन स्क्वायर थीटा तिरछा गुणा कॉस स्क्वायर थीटा बटे कॉस और एक का गुणा कॉस थीटा। अब हमें ऊपर क्या मिला, साइन स्क्वायर थीटा धन कॉस स्क्वायर थीटा, और जैसा कि हम जानते हैं पहले सर्वसमिका है sine square theta plus cos square theta यह एक के बराबर होता है, इसलिए वहाँ एक लिखा बटे कॉस थीटा, और एक बटे कॉस थीटा मतलब कॉस का विलोम गुणात्मक प्रतिलोम वो होता है सेक थीटा, जो कि प्रश्न में पूछा गया है कि क्या ये सिद्ध है, सही है, तो हमें मिला कि बराबर सेक थीटा ही होता है। छठा प्रश्न सिद्ध कीजिए, छठे का दूसरा, कॉस स्क्वायर थीटा कोष्टक में one plus tan square theta बराबर होता है एक, यानी कॉस स्क्वायर थीटा में एक धन टेन स्क्वायर थीटा से गुणा करें तो एक आता है, ये सिद्ध करना है। तो चलिए हम लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं जो कि कॉस स्क्वायर थीटा कोष्टक में one plus tan square theta है। इसको हम क्या करेंगे, कॉस स्क्वायर थीटा जैसा कि वैसा ही है, one plus tan square theta, कुछ याद कीजिए, टेन स्क्वायर थीटा किसके बराबर हुआ, one plus tan square theta ये होता है सर्वसमीका हमारा। Tan square theta plus one equal to sec square theta. तो one plus tan square theta और tan plus one square tan square plus one equal to sec square theta. तो कोष्टक का जो भाग है वह सेक स्क्वायर थीटा हो गया। बराबर कॉस स्क्वायर थीटा और सेक जो है वो कॉस का विलोम है। तो one upon cos square theta हो गया और cos square theta cos square theta cut गए एक दूसरे से। तो कितना आया? एक। और यही तो हमें चाहिए। प्रश्न में देखो, सिद्ध करना है कि क्या ये एक के बराबर है। तो इसलिए कॉस स्क्वायर थीटा और कोष्टक में एक धन टेन स्क्वायर थीटा, इनका गुणनफल एक ही है। चलिए छठे प्रश्न का तीसरा उदाहरण देखते हैं। कोष्ठ करनी में एक ऋण साइन थीटा बटे एक धन साइन थीटा बराबर सेक थीटा ऋण टेन थीटा होता है, ये सिद्ध करना है। तो चलिए पहले हम कोष्टक को छोड़कर वन माइनस साइन थीटा धन बटे एक धन साइन थीटा का सरल रूप देखते हैं। तो कैसे सरल करेंगे? तो वन माइनस साइन थीटा में अगर वन प्लस साइन थीटा से गुणा करें तो एक ऋण साइन स्क्वायर थीटा आएगा। वन माइनस साइन थीटा बटे वन प्लस साइन थीटा। दोनों पक्ष ऊपर और नीचे हम वन माइनस साइन थीटा से गुणा कर देते हैं। गुणा करने पे क्या मिलेगा? वन माइनस साइन थीटा गुणे वन माइनस साइन थीटा दो बार हो गया बटे एक धन साइन थीटा गुणे एक ऋण साइन थीटा। तो ऊपर जो है वो वर्ग है, वन माइनस साइन थीटा दो बार गुणा है तो वन माइनस साइन थीटा पूरे का वर्ग। और नीचे देख रहे हैं ना, A plus B A minus B, यह विस्तार है A square minus B square, पहले का वर्ग ऋण दूसरे का वर्ग, तो one square minus sine square theta. तो यह मिल गया हमें एक ऋण साइन थीटा बटे एक धन साइन थीटा का मान। और one minus sine square theta, पहली सर्वसमिका याद कीजिए, कॉस साइन स्क्वायर थीटा धन कॉस स्क्वायर थीटा बराबर एक होता है, तो इसको पक्षांतर करेंगे तो कॉस स्क्वायर का मान हो जाएगा one minus sine square theta, जो कि हमने उसी के बदले लिखा है कॉस स्क्वायर थीटा।
इसलिए ये वन माइनस साइन थीटा बटे एक धन साइन थीटा का मान कितना हुआ? वन माइनस साइन थीटा का वर्ग बटे कॉस स्क्वायर थीटा। इसको अगर हम वर्गमूल लें दोनों पक्षों में तो हमें प्रश्न का आधा हिस्सा लेफ़्ट हैंड साइड वाला मिल गया। अब उस सिद्ध करना है कि राइट हैंड साइड में sec theta minus tan theta आता है या नहीं। तो बराबर वर्गमूल है, इसलिए वन माइनस साइन थीटा हो गया वो, जो वर्ग है कोष्टक के बाहर। बटे कॉस का वर्ग है तो कॉस बचेगा वर्गमूल निकलने पर। अब हमें जो मिला वन माइनस साइन थीटा बटे कॉस थीटा, उसको स्प्लिट करेंगे तो एक के नीचे भी कॉस आएगा और साइन के नीचे भी कॉस आएगा। तो एक बटे कॉस थीटा माइनस साइन बटे कॉस थीटा। एक बटे कॉस कॉस का विलोम क्या हुआ? सेक थीटा माइनस और साइन बटे कॉस क्या होता है? टेन थीटा। और हमें यही तो सिद्ध करना था कि राइट हैंड साइड में sec theta minus tan theta होता है या नहीं। तो हमने सिद्ध कर दिया कि वन माइनस साइन थीटा बटे वन प्लस साइन थीटा का वर्गमूल व सेक थीटा ऋण टेन थीटा के बराबर होता है। तो त्रिकोणमिति के सर्वसमिकाएँ, त्रिकोणमिति कोणों में विशेष कोणों के माप को का अनुपात यानी त्रिकोणमिति अनुपात क्या है, उसको ध्यान में रखकर त्रिकोणमिति का उपयोजन, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री का जो स्वाध्याय है वह है, लेकिन उसका अध्ययन हम आज नहीं करेंगे, इसे हम अपने अगले लेसन में समझेंगे।
तो बच्चों, आपने देखा आज का लेसन, उसके प्रमुख मुद्दों को ध्यान से बार बार दोबारा देखकर समझने का प्रयास कीजिए, क्योंकि एक बार देखने पर किसी को भी वो पूरा मुद्दा समझ में नहीं आता। तो जैसे ही हम दो बार तीन बार देखेंगे तो हमें वह समझ में आने लगेगा। और इसके आगे की जानकारी जो होगी बच्चों, वह निश्चित ही हमारे अगले वीडियो में होगी। तो उस वीडियो को देखने के लिए, उसकी सूचना प्राप्त करने के लिए जो नीचे सब्सक्राइब का बटन होता है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन ऑन रखिए, ताकि जैसे ही हमारा लेसन चैनल पर डाला जाएगा आपको वह तुरंत प्राप्त होगा। तो अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। Thank you.